हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 2 मार्च से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में उमंग ऐप पर पंजीकरण के मामले में रामपुर मंडल में किस स्थान पर रहा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, पहले स्थान पर। अगला क्वेश्चन है, जल्द ही उत्तर प्रदेश में अमेरिका और चीन की कंपनियां प्रोडक्शन शुरू करने जा रही हैं, इससे कुल कितने लोगों को रोजगार मिलने का अनुमान है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, 15,500 लोगों का। और दोस्तों, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट वन ईयर की अगर आपको PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। इस PDF में हमने जनवरी से लेकर के दिसंबर 2021 तक उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को विस्तार पूर्वक बताया है। और दोस्तों, इसके साथ ही अगर आपको केवल जनवरी मंथ की PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप ये दोनों PDF डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, PDF डाउनलोड करने में अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल 2022 में भारत ने कुल कितने पदक जीते? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, कुल 8 पदक। अगला क्वेश्चन है, पौधों से प्राप्त कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है कनाडा, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, मैक्सिको ओपन को जीतकर स्पेन के निम्न में से किस टेनिस खिलाड़ी ने अपने करियर का इक्यानवेवां खिताब जीत लिया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Rafael Nadal ने। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने मनरेगा के लिए किस ऐप को लॉन्च किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Lokpal app को। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस संघ ने रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को अध्यक्ष पद से निलंबित कर दिया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, अंतर्राष्ट्रीय जूडो महासंघ ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान शुरू किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, शिक्षा मंत्रालय ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की बैंकों को स्विफ्ट पेमेंट सिस्टम से बाहर कर दिया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, रूस की बैंकों को। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, सीनियर राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप 2022 का मेजबान कौन सा शहर है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, कानपुर। अखिल भारतीय शतरंज महासंघ द्वारा कानपुर में अट्ठावनवीं सीनियर राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप 2022 का आयोजन किया जा रहा है। इसमें एक सौ चौरासी खिलाड़ी भाग ले रहे हैं, जिसमें 23 ग्रैंड मास्टर और 30 अंतर्राष्ट्रीय ग्रैंड मास्टर शामिल हैं। सातवीं राष्ट्रीय महिला शतरंज चैंपियनशिप 2022 भुवनेश्वर में आयोजित की गई। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि अखिल भारतीय शतरंज महासंघ द्वारा कानपुर में अट्ठावनवीं सीनियर राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप 2022 का आयोजन किया जा रहा है। और दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखना है कि सातवीं राष्ट्रीय महिला शतरंज चैंपियनशिप 2022 जो है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? तो भुवनेश्वर में इसका आयोजन किया गया है। अब दोस्तों यहाँ पर कानपुर की बात है तो कानपुर से संबंधित कुछ क्वेश्चन हैं जो कि आपको ध्यान रखने हैं। तो कौन-कौन से हैं? तो कानपुर किस नदी के किनारे स्थित है? तो सबसे पहले ध्यान रखना है कि कानपुर जो है ये गंगा नदी के दक्षिण तट पर बसा हुआ है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर से नेतृत्व किसने किया था? तो नाना साहब, जिन्हें धुंधु पंत के नाम से भी जाना जाता है, तो उन्होंने जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर से नेतृत्व किया है। और दोस्तों ध्यान रखना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष जो है वो सरोजिनी नायडू थी, जिन्होंने 1925 में, ध्यान रखना है 1925 में, 1925 में कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। ठीक है, ध्यान रखना है अगर पूछा जाता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी, तो ये थी सरोजिनी नायडू। और इन्होंने अध्यक्षता कहां पर की थी? तो 1925 के अधिवेशन में कानपुर में इन्होंने अध्यक्षता की थी। इसके अलावा ध्यान रखना है कि 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन यानी एचआरए की स्थापना कानपुर में हुई थी। ठीक है, ध्यान रखना है जो एचआरए है हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन, इसकी स्थापना 1924 में हुई थी। ध्यान रखना है एचआरए की स्थापना 1924 में हुई थी। कहां पर हुई थी? तो ये हुई थी इसकी कानपुर में, कानपुर में इसकी स्थापना की गई थी। इसमें उत्तर प्रदेश के रामप्रसाद बिस्मिल, चंद्रशेखर आजाद, सचिंद्र सन्याल आदि क्रांतिकारी शामिल थे। प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी की शुरुआत जो है वो कब हुई थी? तो अठारह में सबसे पहले रेलगाड़ी की शुरुआत जो अठारह सौ उनसठ में हुई उत्तर प्रदेश में, और कहां से कहां तक ये रेलगाड़ी चलाई गई थी तो इलाहाबाद से, ध्यान रखना है इलाहाबाद से लेकर के ये कानपुर के बीच में चलाई गई थी, प्रदेश में पहली रेलगाड़ी। कानपुर का प्रमुख मेला या महोत्सव कौन सा है? तो बिठूर महोत्सव ये कानपुर का प्रमुख मेला या महोत्सव है। इसके अलावा कानपुर का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट क्या है? तो चमड़ा उत्पाद, कानपुर का एक जिला एक उत्पाद है। दोस्तों कानपुर में प्रमुख संस्थान कौन से हैं? तो ध्यान रखने हैं भारतीय चमड़ा रंगाई एवं जूता संस्थान ये कानपुर में है। इसके अलावा केंद्रीय चर्म अनुसंधान संस्थान जो कि चेन्नई की इकाई है ये भी कानपुर में है। और इसके अलावा उत्तर प्रदेश वन अनुसंधान संस्थान ये भी कहाँ पर है? तो ये भी कानपुर में है। और दोस्तों एक क्वेश्चन और ध्यान रखना है कि 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? तो ये है कानपुर। तो ये सारे क्वेश्चन आपको कानपुर से संबंधित अच्छे से ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक ने बिना चीरफाड़ के सर्वाइकल कैंसर का पता लगाने का तरीका खोजा है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, बीएचयू के छात्र ने। बीएचयू यानी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने बड़ी सफलता अर्जित की है। उन्होंने बिना चीर फाड़ के सर्वाइकल कैंसर का पता लगाने का तरीका खोज निकाला है। यह शोध विज्ञान संस्थान स्थित जैव प्रौद्योगिकी स्कूल में कार्यरत assistant professor doctor Samarendra Singh और उनके रिसर्च स्कॉलर ने किया। तो दोस्तों ध्यान रखना है कि बीएचयू के जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने एक बड़ी सफलता अर्जित की है और उन्होंने बिना चीर फाड़ के सर्वाइकल कैंसर का पता लगाने का तरीका खोज निकाला है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने दुनिया के सबसे बड़े विमान मारिया को तबाह किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, रूस ने। और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, ये था दुनिया का सबसे बड़ा विमान मारिया, जिसे हाल ही में रूस ने नष्ट कर दिया है। यूक्रेन पर रूसी आक्रमण, रूस ने यूक्रेन के एंटोनोव 225 मारिया, जो कि कार्गो विमान था, नामक दुनिया के सबसे बड़े विमान को नष्ट कर दिया। विमान कीव के बाहर नष्ट कर दिया गया था। हथियार निर्माता यूक्रो बोर्नोप्रोम के अनुसार ए एन टू टू फाइव यानी एंटोनोव टू टू फाइव मारिया को बहाल करने में 3 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक का खर्च आएगा और इसमें 5 साल से अधिक का समय लग सकता है। विमान दुनिया के लिए अद्वितीय था। एंटोनोव 225 विमान होस्टोमेल हवाई अड्डे पर स्थित था जब रूस ने 24 फरवरी 2022 को यूक्रेनी हवाई अड्डे पर हमला किया था और इस विमान को जो है 27 फरवरी को नष्ट कर दिया गया।
तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो रूस है वो लगातार यूक्रेन पर हमला कर रहा है और इसी हमले के दौरान जो दुनिया का सबसे बड़ा विमान था जो कि यूक्रेन के पास था, एंटोनोव 225 मारिया, इसका नाम ध्यान रखना है, ये दुनिया का सबसे बड़ा विमान था। तो इस हमले के दौरान जो है ये जो विमान है ये भी नष्ट हो गया है। तो यहाँ से आपको इसका नाम अच्छे से ध्यान रखना है, किस देश के पास था, तो यूक्रेन के पास था। और दोस्तों इस विमान की अगर बात की जाए तो ये जो विमान था ये 290 फीट इसके पंखों की चौड़ाई थी और ये जो है 1980 में कीव की एंटोनोव डिजाइन ब्यूरो कंपनी द्वारा तैयार किया गया था। अगर आपसे पूछा जाए कि जो विमान है ये कब तैयार किया गया था तो 1980 में इसे तैयार किया गया था। दोस्तों जब इसे तैयार किया गया था तो इसका जो उपयोग है वो आर्मी के जवान किया करते थे, लेकिन बाद में इसका जो इस्तेमाल है वो कई देशों तक राहत सामग्री भेजने में किया जाने लगा। दोस्तों ये जो विमान है ये 640 टन, कितना 640 टन तक का जो भार है वो उठा सकता था। इसने पहली बार उड़ान कब भरी थी तो 1988 में इसने पहली बार उड़ान भरी थी। और दुनिया के इस सबसे बड़े विमान का इस्तेमाल पड़ोसी देशों में आपदा के समय खाद्य सामग्री को बांटने में किया जा चुका है। तो दोस्तों ध्यान रखना है कि अभी हाल ही में जो दुनिया का सबसे बड़ा विमान था एंटोनोव 225 मारिया, वो नष्ट हो चुका है। और किसने इसे नष्ट किया है तो रूस ने जो यूक्रेन पर आक्रमण किया है इस दौरान इस विमान को भी नष्ट कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, 43वें स्थान पर। यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर द्वारा जारी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में भारत 55 देशों में से 43वें स्थान पर रहा। इस वर्ष भारत ने अपने समग्र आईपी स्कोर में 38.4% से 38.6% तक सुधार किया है। इस सूचकांक में संयुक्त राज्य अमेरिका पहले स्थान पर है और यूनाइटेड किंगडम इसमें दूसरे स्थान पर है। तो दोस्तों ध्यान रखना है कि वे हाल ही में यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर द्वारा जो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 जारी किया गया, इसमें जो पहले स्थान पर है वो कौन सा देश रहा, तो संयुक्त राज्य अमेरिका जो है इसमें पहले स्थान पर रहा और जो हमारा देश भारत है वो इसमें 43वें स्थान पर रहा है। इस सूचकांक में कुल कितने देशों को शामिल किया गया था, तो 55 देशों को इसमें शामिल किया गया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप में व्यक्तिगत वर्ग में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय बनी? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Pooja Jatyan.
पैरा आर्चर पूजा जात्यान ने इतिहास रच दिया क्योंकि वह दुबई संयुक्त अरब अमीरात में पैरा वर्ल्ड चैंपियनशिप के एक व्यक्तिगत वर्ग में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय बनी। वह फाइनल में इटली की पेट्रोली विंसेंजा से हार गईं और रजत पदक से संतुष्ट हुई। भारत ने अपने अभियान का अंत दो रजत पदकों के साथ किया, जो देश के लिए पहला था। दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट है कि जो पूजा जात्यान हैं, इन्होंने दुबई संयुक्त अरब अमीरात में पैरा वर्ल्ड चैंपियनशिप में व्यक्तिगत वर्ग में रजत पदक जीता है और ये व्यक्तिगत वर्ग में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय बन गई हैं। पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप में भारत ने पहली बार दो रजत पदक जीते। ये भी एक रिकॉर्ड बना है कि पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप में भारत ने पहली बार दो रजत पदक जीते हैं। श्याम सुंदर स्वामी और ज्योति बलियान की मिश्रित जोड़ी ने इससे पहले रजत पदक जीतकर भारत का खाता खोला था। यानी पहले जो रजत पदक जीता गया था तो वो संयुक्त रूप से जीता गया था श्याम सुंदर स्वामी और ज्योति बलियान की मिश्रित जोड़ी ने इससे पहले रजत पदक जीता था। लेकिन अभी आपको ध्यान रखना है कि व्यक्तिगत वर्ग की यहाँ पर बात की जा रही है कि व्यक्तिगत वर्ग में जो है पहली बार रजत पदक जीता गया है और ये किसने जीता है, तो पूजा जात्यान ने पहली बार व्यक्तिगत वर्ग में रजत पदक जीता है। अगला क्वेश्चन है, भारत रेलवे के लिए किस राज्य के बीना में भारतीय रेलवे का पहला सौर ऊर्जा संयंत्र लॉन्च किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Madhya Pradesh. Madhya Pradesh राज्य के बीना में भारत रेलवे के लिए भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड द्वारा एक एक दशमलव सात मेगावाट सौर फोटोवोल्टिक संयंत्र चालू किया गया, जो कि भारतीय रेलवे का पहला सौर ऊर्जा संयंत्र है। इसके द्वारा भारतीय रेलवे के ट्रैक्शन सिस्टम को बिजली सीधे सप्लाई की जाएगी। यह ऊर्जा संयंत्र 10 एकड़ से अधिक के क्षेत्र में फैला हुआ है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि भारतीय रेलवे का पहला सौर ऊर्जा संयंत्र जो है ये कहां पर शुरू किया गया है, तो मध्य प्रदेश राज्य के बीना में। राज्य पूछा जाए तो ध्यान रखना है मध्य प्रदेश, और जगह पूछी जाए तो मध्य प्रदेश के बीना में ये शुरू किया गया है। और दोस्तों मध्य प्रदेश की बात है तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश के गवर्नर हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। मध्य प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है, तो 29 यहाँ पर लोकसभा सीटों की संख्या है और 11 यहाँ पर राज्यसभा सीटों की संख्या है। अगला क्वेश्चन है, भारत की वुशु खिलाड़ी सादिया तारिक ने हाल ही में मॉस्को वुशु स्टार्स चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, स्वर्ण पदक।
भारत की वुशु स्टार खिलाड़ी सादिया तारिक ने हाल ही में मॉस्को वुशु स्टार्स चैंपियनशिप के फाइनल में स्थानीय एक रूसी खिलाड़ी को हराकर के गोल्ड मेडल अपने नाम किया। सादिया तारिक श्रीनगर से हैं और उन्होंने हाल ही में लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी जालंधर में 20वीं जूनियर नेशनल वुशु चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासिल किया है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि भारत की जो वुशु स्टार खिलाड़ी हैं सादिया तारिक, उन्होंने अभी हाल ही में मॉस्को वुशु स्टार चैंपियनशिप के फाइनल में एक स्थानीय रूसी खिलाड़ी को हरा करके गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। अगला क्वेश्चन है, और दोस्तों इस वीडियो की अगर आपको audio revision करना है तो इसके लिए आप Khabri ऐप पर जुड़ सकते हैं। Khabri ऐप पर आपको कैसे जुड़ना है तो सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाकर के Khabri एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। उसके बाद इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी गई है उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप Khabri ऐप पर पहुंच जाएंगे और वहां पर आपको UP Exam Crazer शो हो जाएगा, तो उसको आपको फॉलो कर लेना है। और इसके बाद जो भी मैं daily current affairs की ऑडियो अपलोड करता हूं उसे आप आसानी से 3 से 4 मिनट में सुन सकते हैं और daily current affairs का रिवीजन जो है वो बड़े ही आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग Khabri ऐप पर जरूर जुड़ें। 1 मार्च को पूरे विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, विश्व नागरिक रक्षा दिवस। 1 मार्च को पूरे विश्व भर में विश्व नागरिक रक्षा दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य नागरिक को सुरक्षा मुहैया कराने की जिम्मेदारी है। इसका लक्ष्य है कि नागरिक सुरक्षा के जीवनाधार महत्व की ओर ध्यान आकर्षित करना। और दोस्तों 2022 की नागरिक सुरक्षा दिवस की थीम क्या रही तो ध्यान रखना है नागरिक सुरक्षा और हर घर में प्राथमिक उपचार 2022 की नागरिक सुरक्षा दिवस की थीम रही। तो हर साल 1 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है तो पूरे विश्व भर में विश्व नागरिक रक्षा दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने व्लादिमीर पुतिन से शीर्ष ओलंपिक सम्मान वापस लिया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने यूक्रेन पर आक्रमण के जवाब में रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से ओलंपिक ऑर्डर पुरस्कार छीन लिया है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने खेल संघों और आयोजकों से यूक्रेन पर रूस के आक्रमण के बाद रूसी और बेलारूसी एथलीटों और अधिकारियों को अंतर्राष्ट्रीय आयोजनों से बाहर करने का आग्रह किया है। तो दोस्तों अभी जो है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने जो रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, उनसे ओलंपिक ऑर्डर पुरस्कार छीन लिया है। दोस्तों ऐसा क्यों किया गया है तो दरअसल 24 फरवरी से लेकर के एक मार्च यानी आज 2 मार्च है और लगातार जो रूस है वो यूक्रेन पर आक्रमण कर रहा है, हमला कर रहा है मिसाइल्स के माध्यम से और फाइटर जेट्स के माध्यम से। और जो रूस है उसने यूक्रेन को बहुत ज़्यादा जो है क्षति पहुंचाई है और जो देश हैं और इसके अलावा जो संयुक्त राष्ट्र है या इसके अलावा जो भी संस्थाएं हैं वो रूस को ऐसा करने से रोक रही हैं, लेकिन रूस जो है अभी तक नहीं रुका है। तो इसी के चलते जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति है उसने रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से ओलंपिक ऑर्डर पुरस्कार छीन लिया है। अगला क्वेश्चन है, महिला और बाल विकास मंत्रालय ने कब से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस सप्ताह को शुरू किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, 1 मार्च से। महिला और बाल विकास मंत्रालय 1 मार्च से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस सप्ताह को आज़ादी का अमृत महोत्सव के एक भाग के रूप में एक प्रतिष्ठित सप्ताह के रूप में मनाता है। सप्ताह भर चलने वाले उत्सव के एक हिस्से के रूप में मंत्रालय महिलाओं की सुरक्षा और सशक्तिकरण से संबंधित विभिन्न विषयों को कवर करते हुए विभिन्न कार्यक्रमों और सोशल मीडिया अभियानों का आयोजन करेगा। यह लैंगिक समानता और महिला सशक्तिकरण प्राप्त करने की दिशा में हुई प्रगति का जश्न मनाने के लिए एक अवसर को चिन्हित करेगा, बल्कि उपलब्धियों पर गंभीर रूप से प्रतिबिंबित करने और लैंगिक समानता की दिशा में अधिक गति के लिए प्रयास करने का भी अवसर होगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि महिला और बाल विकास मंत्रालय जो है 1 मार्च से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस सप्ताह को मनाता है और ये 1 मार्च से शुरू हुआ है। और दोस्तों जो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है ये कब मनाया जाता है? तो हर साल 8 मार्च को। कब? 8 मार्च को जो है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। इसे आपको अच्छे से ध्यान रखना है, कई बार एग्जामों में पूछा गया है। तो दोस्तों ये थे 2 मार्च से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जिसको हमने डिस्कस किया। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। विराट कोहली और मार्टिन गप्टिल को पीछे छोड़कर टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी निम्न में से कौन बन गए हैं? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर बी था, रोहित शर्मा। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन। हाल ही में ग्लोबल फायर पावर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार किस देश की सेना दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेना है? ऑप्शन नंबर ए है रूस, बी है अमेरिका, सी है भारत और डी है चीन। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और हमारा देश भारत किस स्थान पर है ये भी आपको बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.